गुछ अ अ हेलो फ्रेंज वेलकम टू यूनीख आंलाइन गुरू चैनल जैसा कि पिछली क्लास में हम लोगने पढ़ा था कि Tally में कैसे company create करते हैं, shut करते हैं, alter करते हैं, ठीक है, आज उसमें हम लोग दो चीज और पढ़ेंगे, कैसे restore करते हैं, और उसका backup लेते हैं, ठीक है, आईए, जैसा कि हमने बताया था कि हम लोग किस में काम करेंगे, work in educational mode में, work in educational mode में आके enter करेंगे, और ये हम लोग का gateway of Tally क interface खुल जाएगा, क्यों, क्योंकि हमाई company open है, जिसका नाम है ABC private limited, ये company हम लोग ने पिछले class में बनाई थी, ठीक है, और जिनका पिछले class छूट गया है, वो क्रिपया नीचे जाके link पे देख सकते हैं, ठीक है, description में, ठीक है, अब ये interface हमारा खुल गया है, gateway of Tally, तो हमें किसमे जाना company info में, company info के लिए हमने बताया था कि right hand side पे आपका लिखा है F3, F3 के नीचे single underline है, अगर single underline के साथ कोई shortcut की है, तो उसको alt के साथ प्रेस करेंगे, और double underline के साथ है, तो उसको control के साथ, ठीक है, तो single के साथ है, तो क्या करेंगे, alt F3, alt F3 में, देखिए, इस select company, shut company, create company, और alter company, ठीक है, तो हमारा क्या बच गया है, connect company, change tally world, split company data, backup और restore, इसमें से connect company, change tally world, split company data, इसको हम लोग बाद में पढ़ेंगे, ठीक है, तो हम लोग आज क्या पढ़ेंगे, backup और restore, ठीक, तो देखिए, backup मतलब होता है, कि जैसे कि आपने जो company बनाई है, वो by default आपका बना है, c user में, देखिए, हम लोग select company पर है, इसको open करेंगे, जैसे open करेंगे, देखिए, हमारा path क्या लिख रहा है, c user, public tally, erp9 data, ठीक है, और company क्या है, abc private limited, इसका code है, तो इसी code से, आपको company दिखेगी, आपके computer में, देखिए, जैसे है, c user public, तो हम इसको minimize करते है, my computer में, उसमें क्या लिखा था, c user, public, public के बाद tally, और data, यह देखिए, यह आपका आगया company, 10,000, ठीक, यह आपकी पूरी company की file है, जो कौन read का सक्टा, सिर्फ और सिर्फ tally, ठीक है, अब मान लिजिए, हमें, इस company पर, जो हमने काम किया है, अभी तक, वो हमें, अपने personal computer पर चाहिए, या हमें, मान लिजिए, आज हमने कोई काम किया, और हमें इसको अपने office में ले जाना है, ठीक है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, backup पर आएंगे, ठीक है, backup पर आके, इंटर करेंगे, तो जैसे ही हम इंटर करेंगे, इसमें देखिए, आप लोगों को दो address दिख रहा है, एक source और destination, source में हमें क्या लिखना है, जो company आपने बनाई है, अभी अपने system पे, वो किस address पे बनी है, ठीक है, हमने क्या कहा, source में हम वो लिखेंगे, कि जो company अभी हमने बनाई है, वो किस address बनी है, तो किस address बनी है, by default आ गया है, c user public tally.erp data, जो अभी हमने आ इंटर करेंगे, next उस पे आ जाएंगे, अब कहरा destination, destination मतलब हम उस company का backup कहा बनाना चाहते है, ठीक है, तो दिखा देता हूँ, आप लोगों को दोस्तों, backup के लिए, आप या तो, कोई नया folder बना लिए, desktop पे, ठीक है, या आप लोग, c, d, e drive, इसमें, या देखिए, एक हमा हमारा removable disk लगा है, g drive, ठीक है, जो कि pen drive है, इसमें से हम किसी में भी, अपनी company का backup ले सकते हैं, ठीक है, तो आइए, हम लोग लेते हैं, desktop पे, desktop पे, एक folder बनाता हूँ, new folder, और उसको लिए जेता हूँ, abc private limited, क्योंकि हमाई company का वही नाम है, abc private limited, ठीक है, इंटर, और एक औ इंटर, दो इंटर करने पर क्या होता है, यह company हमारी खुल जाती है, अब यहां से हम इसका address जो है, वो copy करने के क्या करेंगे, address बार पर उपर आएंगे, और right click करेंगे, तो copy address जब कर लेंगे, फिर tally में आएंगे, और destination में वही address paste कर देंगे, तो यह जो c लिखा है, इसक करने का shortcut होता है, Ctrl-Alt-V, क्या होता है दोस्तों, Ctrl-Alt-V, ठीक है, आईए, देखिए, जैसे ही हमने Ctrl-Alt-V किया, वैसे ही destination में वह address आ गया, आपका क्या लिखा है, c user, रतनाकर, इस system का नाम है, desktop, abc private limiter, आपके folder का नाम है, desktop पे यह folder है, जैसे ही हम इंटर करेंगे, हमारी एक company खुल के आजाएगी, abc private limited, ठीक है, क्यों, क्योंकि source पे जो address है, उसमें सिर्फ एक ही company बनी हुई है, abc private limited, अगर इस से ज्यादा company बनी हुई है, तो आपको जिस company का backup लेना है, उसको highlight करेंगे, और enter कर देंगे, इंटर करते ही, अगर जितनी company का लेना है, backup, उतनी company select हो गई, तो हम क्या करेंगे, end of list, हमें एक ही company करेंगे था, तो हमने end of list जैसे किया, तो tally ने हम से पूछा, आपको ये command accept करना है कि नहीं, तो accept करने के लिए दोस्तों, हमने पीछली class में आपको बताया था कि enter करेंगे, और accept नहीं करने के लिए, हम क्या करेंगे, escape, जो आ हमारा उस folder में backup आया कि नहीं, तो हम इसको minimize करेंगे, और देखिए, folder open था, इसमें backup आ गया, ठीक है, मान लीजिए, आप minimize किया, आप desktop open हो गया, तो abc private limited में जाएंगे, और ये देखिए, backup आ गया हमारा, ठीक है, अब इस backup को हम copy करके, pen drive में, mobile में, hard disk में, कहीं भी copy करके, इसको कहीं भी, किसी भी, कोने में भारत के, विदेश में, कहीं भी, आप इसको copy करके, ले जा सकते हैं, और उस system में, आप इसको क्या करेंगे, next option, restore, तो restore करने का मतलब क्या है, अब वो company, जिसका backup हमने लिया है, वो restore करते ही, उस system में, उस system में क्या हो जाएगी, ये restore हो ज जाएगी, क्योंकि, जिस system में आपने pen drive लगाई है, या hard disk, या mobile, उसमें ये company बनी हुई नहीं है, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, restore, आईए दोस्तो, अब आप लोग कहेंगे, कि इस telly में तो भाई company बनी हुई है, तो हम क्या करेंगे, company को delete कर देते हैं, delete करने के लिए हम क् company, company set कर देंगे, ठीक है, और, जैसा कि हमने आपको बतराया था, कि वो company हमारी कहां बनी हुई थी, my computer में, c में, user में, public में, tally में, data में, ये बनी हुई है, इसको हम लोग क्या करते हैं, shift plus delete से permanently इसको delete कर देते हैं, delete हो गई, ठीक है, क्या बोला हमने, shift plus delete से permanently इसको delete कर दे ठीक है, अगर mouse से करेंगे, right click से, तो ये कहां जाएगा, recycle bin में, अब देखिए, अब ये company हमारी delete हो कई, tally में से, आप tally open करेंगे, और select company में जाएंगे, कोई company नहीं है, उस address पर क्या दिखाए, no companies on the disk, ठीक है, पर हमने company का backup ले लिया था, तो अब हम इसको restore कर सकते हैं, तो हम restore पर आएंगे, enter करेंगे, restore में भी आपका देखिए, वही दो address पूछे का, destination और source, backup में क्या था, source और destination और इसमें क्या है, destination और source, ठीक है, तो destination में हम वो address जा लेंगे, जहां पे हमें उस company का backup लेना है, ठीक है, क्या कहा हमने, destination में हम वो address जा लेंगे, जहां पे उस कंपनी को हमें रिश्टोर करना है और सोर्स में हम वह एड्रेस आ लेंगे जहां पर उस कंपनी का बैक अप हमने लिया है ठीक है तो डेस्टिनेशन वहीं हम बना लेते हैं जहां से हमने कंपनी डिलीट की थी सी यूजर पबलिक टैली डेटा आप अपनी कंपनी कहीं भी रिच्टोर का सकते हैं डेस्टिनेशन का ड्रिस कुछ भी हो सकता है आप चाहते हैं कि डी में आईए हम लोग ड्रि में लेखे, ctrl-alt-v करते ही हमारा destination में address आगया ॡ-dRIVE का sources पे हम वही address लेंगे यह जहां पे हम्हारा backup है जो की हमारा यह new folder का address है कहा है धोस्तों यह new folder का address है यह हमारा source में रहहगो क्यों की हमारा जो backup है वह हमारे इस folder में है ठीक है आईए तो सब सीज होने के बाद जैसे इंटर करेंगे तो आपको company यहां पर आ जाएगी right hand side में list of companies में जो उस source के address पर होगी enter करते ही end of list करेंगे और accept करा देंगे जैसे ही हमने accept कराया अब हम लोग क्या देखेंगे कि d drive में वो company restore हो गई की नहीं ठीक है backup के लिए आपकी file ऐसे रहेगी white paper की चरह ठीक है और restore में आपकी file हो जाएगी yellow folder देखिए एक yellow folder आ गया हमारा यह देखिए 10,000 ठीक है 10,000 के नाम से आ गया अब यह company हमारी open होगी अब company open करने के लिए क्या करेंगे address copy करेंगे select company में इंटर करेंगे back space करेंगे यह address अटा के क्या करेंगे d drive का address लिख देंगे ठीक है इसको copy कर देंगे control alt v से sorry paste कर देंगे control alt v से ठीक है और उसके बाद इंटर करते ही a b c private limited company आपकी open हो जाएगी ठीक है दोस्तों आज की लिए इतना ही thank you very much हुआ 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 हुआ